नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Kawach vlogs चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि आपको जो ये पेड़ दिखाई दे रहा है, यह पेड़ जंगली पेड़ है और इस पेड़ को बहुत से लोग जानते भी होंगे और जो नहीं जानता है वो पहचान लीजिए। तो ये पेड़ किस प्रकार देखा जाता है और इसके फल किस किस कलर में दिखाई देते हैं, वो भी जानकारी मैं इस वीडियो में देने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना दोस्तों, और कमेंट कर देना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। ठीक है दोस्तों, तो चलते हैं वीडियो की ओर। मैं आपको जानकारी देने की कोशिश करूंगा कि ये जो आपको पेड़ दिख रहा है, इस पेड़ का वैसे तो कई नाम है, पर मैं आपको सिर्फ एक या दो नाम ही बता पाऊँगा। तो आपके शहर में, आपके गांव में क्या नाम है इसके बारे में मुझे मालूम नहीं है। तो अगर आप कमेंट करोगे तो मुझे मालूम चल जाएगा कि इसका और क्या-क्या नाम है। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको इसका नाम बता देता हूँ। इसका नाम है दोस्तों, एक तो लसड़ों के नाम से जाना जाता है और दूसरा एक गोंदा के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है दोस्तों, तो और हम इसको गोंदी के नाम से अधिक जानते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आप देख सकते हैं ये पेड़ और इसके फूल, और इसके फूल तो अब वैसे आ गए हैं, पहले ठंड में आ चुके हैं। ये बहुत ही लंबा प्रोसेस रहता है इसको फल को पकने में, ठंड से आना शुरू हो जाता है, उसके बाद में फिर ये फल बारिश आते आते इसका फल पकता है, तो इसका प्रोसेस थोड़ा लंबा रहता है। तो इसका जो शुरू जो फल आता है उस फल को अपन सब्जी बना सकते हैं और, और अन्य कई काम कर सकते हैं। और इसके बाद इसका थोड़ा सा बड़ा फल हो जाता है तो उसके बाद इसका अचार भी बनाया जा सकता है, सब्जी भी बनाई जा सकती है। तो दोस्तों, ये प्रोसेस रहता है जब ये फल हरा रहता है। जब ये फल पक जाता है, पकने के बाद में फिर इसके वैसे तो कई उपयोग है, पर मैं उन उपयोगों के बारे में जानकारी देने दे, नहीं दूंगा। तो दोस्तों मुझे क्षमा करना, पर मैं आपको जो दिखा रहा हूँ ये पेड़ हमारे यहाँ पर बहुत ही अधिक मात्रा में है। तो वैसे हमें, हम तो इसका कई तरीके से उपयोग करते हैं इसका। तो मैंने सोचा कि एक वीडियो बना के और आप तक पहुंचाया जाए। तो दोस्तों देख सकते हैं ये मैं इस पेड़ के ऊपर चढ़ा हुआ हूँ और फिर मैंने ये वीडियो बनाया है। तो देख सकते हैं इसके ऊपर कई फूल लगे हुए, फल लगे हुए हैं। तो अब मैंने इस फल को खाया भी है। लेकिन।